Hello friends, welcome to the new video from Studybuzz. और आज की वीडियो के अंदर यार मैं कवर करने वाला हूं जो टॉप के XAT colleges हैं उनकी क्या प्लेसमेंट का ट्रेंड रहा है 2020 के अंदर। बहुत सारे बच्चों के माइंड में कंफ्यूजन थी कि सर बेसिकली XAT के जो कॉलेजेस हैं उनकी प्लेसमेंट कैसी रहती है और 2020 में स्पेशली उनकी placements कैसी रही है, तो वो सब कुछ मैं इस वीडियो के अंदर कवर करने वाला हूं। So my name is Anubhav Gupta, let's start. तो फ्रेंड्स इससे पहले हम स्टार्ट करें, I would request you channel को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लेना। इसके अलावा आप हमारा इंस्टाग्राम पेज जरूर फॉलो कर सकते हो जिसका टाइटल है बेसिकली स्टडीबज़ अंडरस्कोर एजुकेशन। यहाँ पे डेली बेसिस पे करंट अफेयर्स पोस्ट होते हैं, न्यू वर्ड्स पोस्ट होते हैं। इसके अलावा आपको एग्जाम्स की अपडेट्स मिल जाएंगी। इसके अलावा अगर आपका कोई डाउट है तो आप हमारे 24/7 डाउट सॉल्विंग ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हो जिसका नाम है basically Studybuzz doubt solving group का। यहाँ पे आप अपना डाउट पोस्ट कर सकते हो, डाउट फैकल्टी आपका डाउट सॉल्व कर देंगी। इसके अलावा फ्रेंड्स अगर आप स्टडी बज का पेन ड्राइव कोर्स प्लान कर रहे हो तो हमारी वेबसाइट है www.studybuzz.co.in। यहाँ जाके कंप्लीट डिटेल्स आपको पेन ड्राइव कोर्स के बारे में मिल जाएगी। और हर पेन ड्राइव के साथ मिलता है आपको एक पोर्टल जिसकी वैलिडिटी बेसिकली 31 मार्च 2021 तक है, जिसमें टॉपिक वाइज टेस्ट होते हैं, सेक्शनल मॉक्स होते हैं, वीकली करंट अफेयर्स टेस्ट होते हैं और ये सारे फुल लेंथ टेस्ट भी होते हैं। इसके अलावा आपको एक स्टडी प्लानर का भी फीचर मिलता है जिसमें आप with the help of technology आप अपने एफर्ट्स को बेसिकली सिंक्रोनाइज कर सकते हो, आप अपने एफर्ट्स को ऑर्गेनाइज कर सकते हो, आप एक टारगेट सेट कर सकते हो जिसको आप अचीव कर सकते हो। इसके बारे में आपको कोई भी डिटेल्स चाहिए तो आप हमें इस नंबर पे भी कॉन्टैक्ट व्हाट्सएप कर सकते हो। अगर फ्रेंड्स मैं बात करूं top colleges जो XAT का स्कोर लेते हैं, वैसे तो फ्रेंड्स बहुत सारे कॉलेजेस हैं, hundreds and hundreds of colleges है जो XAT का स्कोर लेते हैं, but for the purpose of this video मैंने ये सारे कॉलेजेस एक्सेप्ट करे हैं, ये सारे कॉलेजेस चूज करे हैं। तो अगर मैं एक एक करके इन कॉलेजेस के बारे में देखूं, that is XLRI Jamshedpur, SP Jain, XIM Bhubaneswar, IMT Ghaziabad, MICA, Great Lakes, TAPMI, Goa Institute of Management, KJ Somaiya और फॉर न्यू दिल्ली। हाँ, लेकिन इसके अलावा भी बहुत सारे कॉलेजेस हैं, बट इस वीडियो के अंदर हम ये सारे कॉलेजेस कवर करने वाले हैं। अगर फ्रेंड्स मैं सबसे पहले बात करूं हॉट फेवरेट कॉलेज की, that is XLRI Jamshedpur, यानी कि XAT में जो बच्चों का सबसे पहला टारगेट भी होता है that is basically XLRI Jamshedpur. अगर इसके बारे में मैं बात करूं तो इसका जो फीस स्ट्रक्चर है दो साल का, that is somewhere around 24 lakh rupees. जो हाईएस्ट सीटीसी लगा है, बहुत ही अमेजिंग डोमेस्टिक सीटीसी लगता है यहाँ पे, that is जो highest that is 50 lakh rupees per annum. लेकिन जो मीन सीटीसी भी है वो भी बहुत अच्छा है, that is 22.35 lakhs per annum. और यहाँ पे अगर आप टॉप 25 परसेंटाइल के अंदर या टॉप 10 परसेंटाइल के अंदर आ जाते हो तो ये और ज्यादा बढ़ जाता है, ये 25, 26, इनफैक्ट 27 तक भी ये जा सकता है मीन सीटीसी अगर आप टॉप 10-20% ऑफ the batch के अंदर आ जाते हो। लेकिन फ्रेंड्स मैं आपको ये बता दूं, ये जो डेटा है ये सिर्फ इनके बिजनेस मैनेजमेंट और एचआरएम कोर्स का ही है। इसके अंदर मैंने जीएम वाला जो इनका कोर्स है जनरल मैनेजमेंट, उसका डेटा इंक्लूड नहीं किया है। नेक्स्ट है फ्रेंड्स बेसिकली बहुत ही amazing college, that is SP Jain Institute of Management Research Mumbai.
बहुत ही हॉट फेवरेट कॉलेज है। इसका जो फीस स्ट्रक्चर है रफली बेसिकली दो साल का वो है 18 से 20 लाख रुपए का। जो हाईएस्ट सीटीसी गया है that was somewhere around 51 lakh rupees per annum. और इसका मीन सीटीसी इस साल बहुत ज्यादा बढ़ गया है। बहुत ज्यादा बढ़ने के बाद इसका जो मीन सीटीसी है that is 26.36 lakhs. यानी कि अगर इस कॉलेज की रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट देखे तो दो साल के अगर 20 लाख रुपए देखे, अगर आपकी स्टार्टिंग की जॉब 26-27 लाख रुपए की लग रही है तो आप इमेजिन कर सकते हो this can be considered a very very good return on investment. And SP Jain Institute of Management Research बहुत ही अमेजिंग ब्रांड नेम भी है मुंबई का जो ये कॉलेज है। नेक्स्ट है फ्रेंड्स XIMB के बारे में अगर बात करें तो भुवनेश्वर के अंदर बेसिकली ये कॉलेज सिचुएटेड है। इसका जो फीस स्ट्रक्चर है दो साल का वो है 20 लाख रुपीस। अब ये थोड़ा सा इंक्रीज भी हो गया है, समवेयर रफली अराउंड ये 22 टू 23 लाख रुपीस है दो साल का जो इसके एक्सपेंसेस है। जो हाईएस्ट सीटीसी गया है यहाँ से that is 26 lakhs per annum का। जो मीन सीटीसी रहा है that was somewhere around 15.42 lakhs per annum का। नेक्स्ट कॉलेज के बारे में अगर फ्रेंड्स हम बात करें, दिल्ली एनसीआर का कॉलेज है that is basically IMT Ghaziabad. IMT Ghaziabad का जो दो साल का फीस स्ट्रक्चर है that is somewhere around 18 lakhs per annum का। जो हाईएस्ट सीटीसी गया है वो गया था 58.22 लैक्स पर एनम का, और जो मीन सीटीसी गया है वो जाता है बेसिकली 13.60 लैक्स पर एनम का। यहाँ पे भी अगर आप टॉप 10 या 20% बच्चों के अंदर आ जाते हो तो आपका 15 टू 16 के अंदर भी सीटीसी आपका लग सकता है या इससे थोड़ा सा ऊपर भी जा सकता है। तो फ्रेंड्स अगर मैं नेक्स्ट कॉलेज के बारे में बात करूं that is basically mica. ये बेसिकली कहां पे सिचुएटेड है? गुजरात अहमदाबाद के अंदर ये सिचुएटेड है। माइका कॉलेज बेसिकली फेमस है अपने कम्युनिकेशंस प्रोग्राम के लिए, यानी कि यहाँ पे जनरल पीजीडीएम का बेसिकली कोर्स नहीं है। यहाँ पे जो बेसिकली कोर्स होता है वो बेसिकली ये इसको कहते हैं कम्युनिकेशंस के अंदर जो इनका ये पीजीडीएम का कोर्स है। तो यानी कि इन केस अगर आप कम्युनिकेशन वाली लाइन के अंदर इंटरेस्टेड हो, एडवर्टाइजिंग, ब्रांड, मीडिया मैनेजमेंट, इन सारी लाइंस के अंदर आप जाना चाहते हो, इसके अंदर अपना करियर बनाना चाहते हो, then MICA is a very good college for you. इसका जो फीस स्ट्रक्चर है दो साल का that is रफली अराउंड 20 लाख रुपीस। अब फ्रेंड्स ये फीस स्ट्रक्चर वेरी कर सकता है, year to year college fees revise कर सकता है, तो इसके लिए एग्जैक्ट फीस स्ट्रक्चर के लिए आपको हर कॉलेज की वेबसाइट पर जाके या हर कॉलेज को पर्सनली कॉन्टैक्ट करना चाहिए। हाईएस्ट सीटीसी जो रहा है that was somewhere around 32.80 lakhs per annum का। मीन सीटीसी रहा है अप्रोक्सीमेटली 14 लैक्स पर एनम का। नेक्स्ट है फ्रेंड्स अगर मैं ग्रेट लेक्स चेन्नई के बारे में बात करूं, अब ग्रेट लेक्स चेन्नई के अंदर बेसिकली दो प्रोग्राम्स होते हैं, एक होता है पीजीपीएम और एक होता है पीजीडीएम। पीजीपीएम ये वर्क एक्स होल्डर्स के लिए होता है जिनका वर्क एक्सपीरियंस दो साल से ऊपर तक का होता है, और पीजीडीएम जिनका जीरो टू टू इयर्स का वर्क एक्स होता है। तो अगर इसके बारे में अगर मैं बात करूं तो जो पीजीडीएम की रिपोर्ट है वो 2019 की है, वेयर एज जो पीजीपीएम की जो रिपोर्ट है वो 2020 की है, because अभी तक ग्रेट लेक्स ने पीजीडीएम की 2020 की रिपोर्ट पब्लिश नहीं करी है। तो जैसे ही ये डेटा आएगा I will try to share it with you. तो अगर मैं मीन अगर फीस स्ट्रक्चर के बारे में बात करूं तो that is somewhere around 17 to 20 lakhs depending on the course you are taking. PGDM की थोड़ी सी कम है, पीजीपीएम की थोड़ी सी ज्यादा है, इसको आप कॉलेज की वेबसाइट से जाके भी रेफर कर सकते हो। हाईएस्ट सीटीसी जो रहा है that was around 28.60 लैक्स पर एनम का। जो पीजीपीएम यानी कि वर्क एक्स होल्डर्स के लिए है वो रहा है 13.60 लैक्स पर एनम का, और जो मीन सीटीसी रहा है वो रहा है 10.14 लैक्स पर एनम का। उसके बाद फ्रेंड्स अगर मैं तापमी मणिपाल के बारे में बात करूं तो इसका फीस स्ट्रक्चर है that is somewhere around 17 lakh rupees दो साल का। हाईएस्ट सीटीसी है बेसिकली 20 लैक्स का, और जो मीन सीटीसी रहा है वो रहा है 11 लैक्स पर एनम का। नेक्स्ट फ्रेंड्स अगर मैं गोवा इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट के बारे में बात करूं, बहुत सारे बच्चों को बेसिकली कॉल भी आती है गोवा इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट की। बहुत सारे बच्चों को बेसिकली माइंड में डाउट भी होता है कि सर क्या हमें जीआईएम ज्वाइन करना चाहिए नहीं करना चाहिए, या फिर जीआईएम कैसा कॉलेज है। तो इसके बारे में थोड़ा सा डेटा देख लेते हैं। जो फीस स्ट्रक्चर है दो साल का that is somewhere around 17 to 18 lakh rupees पर है दो साल का। उसके बाद जो हाईएस्ट सीटीसी गया है वो गया था 25 lakhs point, 25.60 lakhs per annum का। जो मीन सीटीसी गया है that was somewhere around 12 lakhs per annum का। तो ये भी college decent return on investment आपको दे रहा है। नेक्स्ट है friends KJ Somaiya institute of management. इसके बारे में अगर मैं बात करूं तो दो साल का इसका जो फीस स्ट्रक्चर है that is somewhere around 15 lakhs का। उसके बाद जो हाईएस्ट सीटीसी यहां से लगा है that is somewhere around 28.50 lakhs per annum का, और जो मीन सीटीसी है that is somewhere around 10 lakhs का। उसके बाद अगर फ्रेंड्स मैं फोर्थ स्कूल ऑफ मैनेजमेंट के बारे में बात करूं जो बेसिकली दिल्ली में सिचुएटेड है, इसका जो फीस स्ट्रक्चर है दो साल का that is somewhere around 15 lakhs, लेकिन एग्जैक्ट फीस स्ट्रक्चर के लिए आपको प्लीज फोर्थ स्कूल को डायरेक्टली कॉन्टैक्ट करना चाहिए। हाईएस्ट सीटीसी जो लगा है वो स्पेशलाइजेशन IT और आईटीईएस के अंदर बेसिकली स्पेशलाइजेशन के अंदर लगा था, that is somewhere around 30 lakhs per annum का, और जो मीन सीटीसी लगा है that is somewhere around 10.60 lakhs per annum का। तो फ्रेंड्स ये तो हमने सारे कॉलेजेस देख लिए, लेकिन इन कॉलेजेस में पहुंचने के लिए हमें XAT में कितनी परसेंटाइल चाहिए उसका मैं आपको एक रफ एस्टिमेट दे देता हूं। ये सारे के सारे फिगर्स एक रफ एस्टिमेट की है और ये ईयर टू ईयर वेरी कर सकता है। कॉलेज के डिस्क्रिप्शन पे ये कोर्स और ये नंबर्स चेंज हो सकते हैं। सो प्लीज आप अपने जब भी आप किसी भी कॉलेज को एम कर रहे हो तो उसकी cutoff का कंप्लीट एनालिसिस कर लेना और खूब अच्छे से मेहनत करना ताकि आपके ज्यादा से ज्यादा परसेंटाइल आए, ताकि आप ज्यादा से ज्यादा कॉलेजेस के अंदर एलिजिबल हो जाओ। तो एक्सएलआरआई के बारे में अगर मैं बात करूं तो आपको 95 प्लस चाहिए, ठीक है। उसके बाद एसपी जैन के बारे में बात करूं तो यहाँ पे प्रोफाइल बेस्ड कॉल भी आपको मिलती है, और उसके बाद प्रोफाइल बेस्ड कॉल के लिए फ्रेंड्स कोई एक पर्टिकुलर, मैं आपको पहले बता दूं, पर्टिकुलर कोई परसेंटाइल नहीं होती है, it depends on your profile. लेकिन अगर आप XAT score के थ्रू अप्लाई कर रहे हो तो आपको अराउंड 95 तो चाहिए। उसके बाद एक्सआईएम भुवनेश्वर के अंदर भी आपको प्रोफाइल बेस्ड कॉल मिलती है, लेकिन यहां भी अराउंड 90 टू 93 चाहिए। आईएमटी गाजियाबाद के अंदर अबव 90 चाहिए। उसके बाद माइका अहमदाबाद के अंदर 80 टू 85, ग्रेट लेक्स के अंदर 80 टू 85, तापमी मणिपाल के अंदर 80 to 85, Goa institute of management के अंदर बेसिकली 85 है।
ये 85 टू 90, उसके बाद केजे सोमाया के अंदर 85 टू 90 और फोर्ट स्कूल के अंदर भी अप्रोक्सीमेटली 85 परसेंटाइल आपको चाहिए। तो अगर आप इतनी परसेंटाइल ले आते हो तो you can be little sure कि आपको बेसिकली इन कॉलेजेस से सब्सीक्वेंट राउंड्स के लिए कॉल आ सकती है। तो फ्रेंड्स ये सब कुछ था आज की वीडियो के अंदर। आई होप आपको बहुत सारी इंफॉर्मेशन मिली होगी। वीडियो पसंद आई हो तो यार लाइक जरूर कर देना, और अगर आप हमारे साथ कनेक्ट होना चाहते हो तो आप हमारे साथ इंस्टाग्राम पे कनेक्ट हो सकते हो। अगर आपको पेन ड्राइव का ऑर्डर प्लेस करना है तो ये हमारी वेबसाइट है, और अगर आपको कोई डाउट है तो ये हमारा व्हाट्सएप या ईमेल अकाउंट है, सो आप हमें ईमेल भी कर सकते हो। So thanks a lot friends, all the best, God bless you.